हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आई दिवाली आई दिवाली, खुशियों को संग लाई दिवाली। मन से मन के दीप जला लो, चकमक चकमक दिवाली मना लो। जिनके घर में है अंधियारा उनको भी उजियारा बांटो। कदम कदम पर दुख के पर्वत आओ उनको मिलकर काटें। जीवन का है लक्ष्य यही अब, हर होठों पर लाए लाली, हर चेहरा मुस्कान भरा हो, हर आंगन नाचे खुशहाली। चलो बृजनारी फैमिली मनाए दिवाली। आप सभी को आने वाली दिवाली की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। बहुत ही सुंदर दिवाली आ रही है। अद्भुत तीन महासंयोगों में 499 सालों के बाद चमत्कारी दिवाली आ रही है। और 2020 का कहना ही क्या, सामाजिक जीवन के साथ साथ धार्मिक गतिविधियों को भी बहुत सारे बदलाव हुए हैं। श्राद्ध के अगले दिन जो नवरात्र चालू हो जाते थे वो एक महीने के बाद हुए हैं और चौमासा 5 मासे में बदल गया। दिवाली का जो 5 दिन का पर्व है वो 4 दिन का हो गया है और यहाँ तक कि शरद पूर्णिमा का ब्लू मून भी भूकंप और सुनामी तक लेकर के आया। सभी त्यौहार हमने मनाए हैं, सार्वजनिक रूप से नहीं, सभी सीमित स्थानों पर मनाने हैं और आगे भी दिवाली भी बहुत सावधानी से मनानी है। अपने जो भी है मास्क और सैनिटाइज़र, उनका प्रयोग आपको निरंतर करते रहना है। दिवाली, भैया दूज, सभी पर पटाखों, मिठाई, उपहार का आदान प्रदान एक अंकुश की तरह ही आपको करना है। दिवाली कहाँ पीछे रहने वाली है। 499 साल के बाद यानी 1521 के बाद पहली बार दिवाली आई है, तीन ग्रहों का दुर्लभ संयोग लेकर के। और छोटी दिवाली और बड़ी दिवाली एक ही दिन मनाई जाएगी। दिवाली पर गुरु ग्रह अपने स्वराशि धनु और शनि अपने स्वराशि मकर में रहने वाले हैं, जबकि शुक्र यानी लग्जरी पैसे का ग्रह वो कन्या राशि में रहने वाले हैं। और आपको नरक चतुर्दशी के दिन यानी कि दिवाली के दिन सुबह नरक चतुर्दशी रहेगी तो सुबह आपको स्नान करके यम तर्पण और शाम के वक्त आंगन में दीप जलाने और दान करने का महत्व आएगा। आपको बता दूं कि जो लोग भी नरक चतुर्दशी का सुबह सोच रहे हैं कि दिवाली के दिन नरक चतुर्दशी का स्नान कैसे करेंगे, तो वैसे मुहूर्त आपका सुबह पाँच बजकर तेईस मिनट से छः फोर्टी थ्री तक है, लेकिन 9 बजे के पहले पहले सभी लोग स्नान कर लें, इस बात का ध्यान रखें। और 15 नवंबर को सुबह 10 बजे तक आपकी दिवाली रहने वाली है। गुरु और शनि ग्रह अपनी राशि में और स्वाति और पुष्य नक्षत्र सभी का संयोग एक साथ है, इसलिए ये जो दिवाली आ रही है ये सभी को फिनेंशियली मजबूत भी करने वाली है, सभी की आर्थिक स्थिति को मजबूत करेगी और ऐसे में ये दिवाली बहुत शुभ संकेत लेकर के आई है। 14 को दिवाली मनाएंगे, नरक चतुर्दशी सुबह, और धनतेरस 13 को मनाएंगे, 15 को गोवर्धन पूजा और 16 को भैया दूज मनाएंगे।
दिवाली पर आधी रात के समय माता लक्ष्मी जी जो अच्छे गृहस्थ होते हैं, सत गृहस्थ होते हैं, उनके घरों में विचरण करने आती है। धनतेरस, नरक चतुर्दशी, महालक्ष्मी पूजन, गोवर्धन पूजा, भाई दूज, पांच पर्वों का मिलन है और दिवाली में सुख समृद्धि, देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहे, इसलिए इन पांच दिन आपको बहुत ही सात्विकता से, बहुत ही सावधानी से आपको रहने चाहिए। कोई भी चीज़ हो, पूजा की विधि हो, शुभ फल की प्राप्ति के लिए कोई भी कार्य हो, आपको किन बातों से बचना चाहिए। हम इतनी सारी पूजा पाठ करते हैं, इतनी सफाई करते हैं, इतना सब कुछ करते हैं, पर छोटी-छोटी बातें होती हैं जिसकी वजह से हम अपने घर में कलह करके, कलेश करके या कल, अपने घर से लक्ष्मी को भगा देते हैं। तो दोस्तों, इस बार ये मंगल पर दिवाली के दिन सुबह से लेकर रात तक आपको क्या करना है ताकि माता लक्ष्मी का स्थायी निवास हो, ये मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले तो सफाई ज़रूरी है। घर को अंदर हो बाहर हो सभी से साफ सुथरा करके सजाना चाहिए। मेक श्योर करें आपने अपने घर से अभी तक सारी नकारात्मक ऊर्जा देने वाले सामान को घर से निकाल कर बाहर कर दिया है, और नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। पुराने टूटे पुराने टूटे हुए बर्तन, अखबार, क्रॉकरी, पत, जो भी आपके जो पुराने न्यूज़पेपर, मैगजीन्स वगैरह हैं, टूटे हुए खिलौने आदि हैं, बच्चों के पुराने खिलौने हैं, सालों से सम, सम, संजो कर रखा है अपने यादों के तौर पे, बंद पड़ी हुई घड़ियां हैं, ख़राब फ़ोन घर घर में मिलेगा, एक दो साल यूज़ किया फिर बेचते नहीं है, प्लीज़ उसे फेंक दीजिए। कंप्यूटर्स है आदि, जो भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स है, लालच मत कीजिए प्लीज़ प्लीज़। ये सभी नेगेटिविटी आपके घर में बढ़ाते हैं। आप या तो उन्हें बेच दीजिए या फिर आप उसे कबाड़ में फेंक दीजिए। संजो संजो कर मत रखिए, इस बार इन्हें जाने दीजिए। इससे आपके आसपास की नकारात्मक ऊर्जा हटेगी, तभी हम पॉजिटिविटी को इंड्यूस कर पाएंगे, अपनी ज़िंदगी में लेकर आ पाएंगे, अपने अंदर समावेश कर पाएंगे। Throw away any damn thing you have not used over a long period and it's not valuable. Make sure अपने घर के मेन दरवाजे को परफेक्ट रखें। टूटा फूटा हुआ फर्नीचर प्रवेश द्वार नहीं होना चाहिए, थोड़ी सी मरम्मत करवाइए। अब एकदम आपको फाइनेंशियल प्रॉब्लम है तो मैं कुछ नहीं कह सकती, भगवान फिर आपकी रक्षा करें, माता रानी आपकी हिम्मत इतनी दे कि आप कहीं से पैसे जुगाड़ करके आप उन्हें ठीक करवा पाएँ। और अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो प्लीज़ मरम्मत करवाइए और उसे सजाइए। धन आगमन के लिए प्रवेश द्वार को सजाना बहुत बहुत ज़रूरी है। प्रवेश द्वार पर की जाने वाली सजावट के लिए बंदरबार, कोई भी शुभ चिन्ह हुए, जो भी आपके धर्म चिन्ह है वो लगा सकते हैं, फूलों की माला लगा सकते हैं, केले का गाछ है, रंगोली है, दिए है, चावल के आटे अपन से आप रंगोली बनाइए और जो भी इच्छा हो वो प्रयोग कीजिए। बंदरवार ज़रूर लगाएं, आम के पत्तों का, आप अशोक के पत्तों का, पीपल के पत्तों का, पान के पत्तों का बंदरवार बनाया जा सकता है। और रेडीमेड इतने सुंदर सुंदर बंदरवार आते हैं, वो आप ले सकते हैं। इसके साथ ही मुख्य द्वार पर घर में माता लक्ष्मी के प्रवेश करते हुए पैरों के चिन्ह भी बनाने चाहिए।
दिवाली के पूजन की संपूर्ण विधियाँ मैं आपको बताती हूँ, खासकर 25 बिंदुओं पर हम डिस्कस करेंगे इस दिन क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। इस दिन आपको सुबह सुबह सूर्योदय के समय ही उठ जाना चाहिए, क्योंकि नरक चतुर्दशी का स्नान भी रहेगा तो सुबह जल्दी उठे और जल्दी जल्दी उठेंगे तो पूरा दिन आप इंजॉय भी कर पाएंगे। त्यौहार के दिन कभी भी ना देर तक मत सोया करें, नहीं तो दिन कब ख़त्म हो जाएगा, त्यौहार मना ही नहीं पाएंगे, आपको पता ही नहीं चलेगा। सुबह से पूरा दिन ज़्यादा घंटे मिलेंगे आपको इंजॉय करने के लिए, काम करने के लिए, इसलिए हमेशा जिस दिन त्यौहार हो उस दिन आपको सुबह जल्दी उठना चाहिए। सुबह सुबह नित्य कर्म से निवृत्त हो जाएं और फिर गंगा जल या खूबसूरत उपटन आदि लगाकर, क्योंकि नरक चतुर्दशी है और इसे हम रूप चौदस भी कहते हैं, तो रूप चौदस को बहुत ही खूबसूरत स्नान भी होता है। तो इस दिन आपको उपटन लगा करके रगड़ रगड़ करके के स्नान करना चाहिए और इसके बाद खूब सुंदर सुंदर आपको स्वच्छ वस्त्र धारण करने चाहिए। अगर आपके पास नए वस्त्र, कोरे वस्त्र नहीं है तो कोई बात नहीं है, जो है लेकिन साफ सुंदर हो, ये ध्यान रखें। और इसके बाद खूब सुंदर से जय माँ लक्ष्मी, जय माँ लक्ष्मी, जय माँ लक्ष्मी, जय माँ लक्ष्मी ऐसा उच्चारण मन ही मन करते हुए आपको पूरा दिन व्यतीत करना है। खूब मुस्कुराते हुए, खूब सुंदर तरीके से हंसते हुए आपको मुहूर्त के अनुसार पूजन की तैयारी करना चाहिए। संकल्प करें, जो भी मुख्य सदस्य हैं पूजन करेंगे उन्हें तो विशेष रूप से आपको जो पूजन करेंगे उनको व्रत करना ही चाहिए। अगर अलाउ नहीं करता उनका हेल्प तो घर लक्ष्मी भी व्रत करे तो एक ही बात होती है। और फिर आप संकल्प करें, मम सर्वापद शांति पूर्वक दीर्घ आयुष्य बल पुष्टि नैरुज्य आदि सकल शुभ फल प्राप्त्यर्थम गज तुरग रथ राज्य ऐश्वर्य आदि सकल संपदाम उत्तरोत्तर अभिवृद्धिर्थम इंद्र कुबेर सहित श्री लक्ष्मी पूजनम करिष्ये। इस प्रकार से, यानी कि मैं आज के दिन लक्ष्मी पूजा करूंगा, इस प्रकार से मन में संकल्प करें। और फिर आप दिन भर अपना खूब सुंदर से घर के जितने कचरे हैं सफाई आदि करके घर की सजावट कर लें। दिन में आप कांजी बड़े, गुजिया, पकौड़ी, पापड़, कैर सांगरी, पकवान जो भी आप बनाना चाहते हैं, स्वादिष्ट व्यंजन जो आपके घर पे बनता है, कदली फल, पापड़, मिठाई जो है, ये सभी आप तैयारियां कर लें। और शाम के समय सारे काम आपके पूरे हो जाएं भोजन पानी के पूरे दिन के, ये आप ध्यान रखें। 4-5 बजे तक थोड़ी देर रेस्ट करके फिर आप स्नान करें। लक्ष्मी जी के स्वागत की तैयारी में आप घर पे जो मुख्य द्वार है वहाँ पर रंगोली आदि बनाएं, पहले ही बना सकते हैं, सुबह भी या शाम के समय बनाएं। और स्वागत की तैयारी में आप फिर जो पूजा स्थल है वहाँ पर आप सफाई करके दीवार को चूने या गेरू से पोत कर लक्ष्मी जी का चित्र बनाएं। अगर आपने रेडीमेड चित्र लाया है तो वो लगाना चाहिए। और फिर एक लाल पाटिए पर लाल कपड़ा बिछाकर आपको पूजा की तैयारी करना चाहिए। कोई भी पूजा, लक्ष्मी पूजा विशेष रूप से घर के उत्तरी हिस्से में बहुत ही शुभ मानी गई है, क्योंकि घर का जो उत्तरी भाग होता है वो धन का प्रतिनिधित्व करता है, इसलिए इसी हिस्से में पूजा करें। घर के ईशान कोण में उत्तर मुख होकर के आपको पूजा करना है। पूजा में लाल कंबल का आसन या कारपेट या कोई भी इस तरह से आसन जो थोड़ा मोटा हो वो आपको लेकर के परिवार के लिए लंबा बिछा ले, चटाई आदि भी ले सकते हैं आप, कुशा का आसन होता है, ये बहुत अच्छा है, इस पर भी बैठ के पूजन किया जा सकता है। पूजन सामग्री सभी चीज़ें एक जगह इकट्ठी कर लें आप, जो दिए जलाने हैं, माता लक्ष्मी गणेश जी की मूर्ति आदि जो भी पूजन करेंगे, फल फूल आदि, रोली चावल पान के पत्ते ले लीजिए, सुपारी, लौंग इलायची और <clears throat> फूल माला वगैरह ले लीजिए। भोग के लिए आपने जो भी बनाया है, दाल का सीरा, हलवा या जो भी दूध, खील, बताशे, एक नारियल अगर आप कलश स्थापित करने जा रहे हैं तो एक नारियल ले लीजिए और कलश ले लीजिए, सिंदूर, सूखे मेवे, मिठाई से भरी हुई थाल, पंचामृत का सामान ले लीजिए, दूध, दही, गंगाजल, शहद आदि अगर आप स्नान कराना चाहते हैं, धूप, दीप, अगरबत्ती आदि एक जगह कर लीजिए। जो भी दिया जलाएंगे आप ग्यारह इक्कीस की संख्या में मिट्टी का दीपक वो ले लीजिए, रुई ले लीजिए, कलावा ले लीजिए, सभी के हाथों में कलावा बंधेगा, तांबे का कलश ले लीजिए, सिक्के, चांदी के सिक्के पूजन में रखते हैं तो वो ले लीजिए, कजलोटा ले लीजिए, काजल निकालने के लिए एक बर्तन रख लीजिए और सियार सिंगी, हत्था जोड़ी, दक्षिणावर्ती शंख, लक्ष्मी कौड़ियाँ या जो भी गोमती चक्र, मृग कस्तूरी, धनिया, हल्दी की गांठें, कमलगट्टे के बीच जो भी या लक्ष्मी कारक चीज़ें, यंत्र, श्री यंत्र आदि आपने रखा है, लाया है, वो जो सिद्ध करके अगर आपने कुछ चीज़ें मंगवाई है तो वो चीज़ें आप पूजा स्थल पे सभी एक जगह कर लीजिए। धान की खोई, बतासे, ये चीज़ें विशेष रूप से यूज़ होती है, अबीर गुलाल, तो धूप दीप, ये आप विशेष रूप से अपने सामने सभी चीज़ें इकट्ठी कर लीजिए। अब एक पाटिए पर लाल कपड़ा बिछाकर उस पर लक्ष्मी जी गणेश जी को विराजित कीजिए। ध्यान रखें, गणेश जी को देवी लक्ष्मी की बाईं ओर आपको विराजमान करना है, यानी कि लक्ष्मी माता गणेश जी की दाहिनी ओर रहेंगी, इस बात का ध्यान रखें। सभी देवी देवताओं की मूर्तियां या तस्वीरें जो भी है वो बैठी हुई अवस्था में होनी चाहिए और उत्तर पूरब दिशा की ओर मुख करके आपको पूजन करना है। चौकी पर रखकर चौकी पर लाल पाटिया बिछाकर उस पर थोड़ा सा मौली बांधे, चौकी पूजन करें और लक्ष्मी कारक जितनी चीज़ें हैं इसके बाद वहाँ पे आप माता रानी के सामने विराजित करें, जो भी हत्ता जोड़ी, सियार सिंगी वगैरह है। फिर आप सभी चीज़ों का धूप दीप, अबीर गुलाल, जल, मौली, चावल, फल, गुड़ आदि से या जो भी भोग आपने बनाया सभी से षोडश उपचार पूजन करें। गुलाब या चंदन की खुशबू वाली अगरबत्ती का प्रयोग कीजिए। इसमें माँ को ढेर सारा इत्र चढ़ाएं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और सुबह ही सारा सामान आपको एक जगह करके रख देना चाहिए और इस प्रकार शाम को आप पूजन करें। सबसे पहले गणेश और अंबिका का पूजन, फिर कलश पूजन होता है, नवग्रह पूजन होता है, इसके बाद लक्ष्मी समेत अनेक आ, सभी देवी देवताओं का पूजन करें।
दूसरे, अब ये पूजन करने के बाद सामने एक दूसरी चौकी या पाटिए पर एक बड़ा चौमुखा दिया, एक नॉर्मल दिया और ग्यारह या इक्कीस जो भी दिया आपके यहाँ सात जो भी आप जलाते हो वो छोटा दीपक आपको रखना चाहिए। चौमुखा दिया ना हो तो चार दिए आप ले लीजिए, चार मुख साइड करके रख दीजिए एक साथ। ये चार दिए एक साथ जलने ज़रूरी होते हैं। इनका अर्थ होता है लक्ष्मी, गणेश, कुबेर और इंद्र। सभी दियों में लंबी बाती आप पहले ही बना के रख लीजिए, तेल और रुई की बाती डालिए उससे, और सरसों का तेल या तिल के तेल से दिया जलाना चाहिए। और सभी जो मेंबर्स हैं वो दिए की बारी बारी पूजन करें। फिर धोख खाएं, माँ की स्तुति करें, मंत्र का जप करें। ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद श्रीम ह्रीम श्रीम ओम महालक्ष्मी नमः। इस मंत्र का ज़्यादा से ज़्यादा जप करें। जो लोग नहीं जानते, जय माँ लक्ष्मी, जय माँ लक्ष्मी, जय माँ लक्ष्मी करते जाइए, हाथ जोड़कर माँ से प्रार्थना करते जाइए। लक्ष्मी, कुबेर और इंद्र के मंत्रों का आता है तो जप कीजिए, और नहीं तो सबका नाम लीजिए आप। कुबेर देवता की जय, इंद्र देवता की जय, लक्ष्मी मैया की जय, गणपति देव की जय। इस प्रकार से आप जप करते तो महालक्ष्मी के चमत्कारी मंत्र आज के दिन जप करते हैं ओम महालक्ष्मी नमः, तो ये दस गुना अधिक फल आपको प्रदान करता है। दोस्तों, आपको बता दूं कि दिवाली पर पूजा के समय आपको कमलगट्टे की माला से जप करना चाहिए या स्फटिक की माला से। और अगले दिन सुबह जिस माला से आप जप करेंगे और जो भी चीज़ें आपने चढ़ाई है, जैसे कोई भी हत्ता जोड़ी हुआ, सियार सिंगी हुआ, दक्षिणावर्ती शंख हुआ, इनको या तो आप पूजा के स्थल पे रखिए या फिर लाल या पीले रेशमी वस्त्र में या गुलाबी रेशमी वस्त्र में बांधकर अपनी तिजोरी पर, अपनी दुकान पर, अपनी फैक्ट्री में आपको इनको विराजित करना चाहिए। और साथ में जिस माला से जप किया है आप चाहें तो वो माला भी बांध के रख सकते हैं। अगर रोज़ जप करने के लिए रखना चाहते हैं तो it's okay, नहीं तो वो भी बांध कर पैसे रखने वाली जगह पर रखें। और रखते वक्त ओम महालक्ष्मी नमः तीन बार आपको ज़रूर बोलना है। दोस्तों, थोड़े थोड़े उपाय भी, ऐसे तो मैं हर वीडियो में आपको थोड़े उपाय बता ही रही हूँ, फिर भी अगर काफ़ी प्रयास करने के बाद लास्ट वीडियो में बहुत लोगों ने पूछा कि मैम जॉब के लिए उपाय बताइए, तो बता दूं कि आपको अगर बहुत प्रयास के बाद भी नौकरी नहीं मिल रही है तो आपको दिवाली की शाम माता लक्ष्मी का पूजन करने के बाद लक्ष्मी माता की प्रतिमा पर थोड़ी सी चने की दाल ज़रूर छिड़कनी है। ओम महालक्ष्मी नमः सत्ताईस बार बोलना है आपको हाथ में उस चने की दाल को मुट्ठी बना करके, और उसके बाद उसको थोड़ा थोड़ा करके माँ पे सावधानी से प्यार से माँ को छिड़के। फिर अगले दिन जब पूजन आपकी कंप्लीट हो जाएगी तो सभी दाल के दानों को आपको इकट्ठा करना है और फिर पीपल के पेड़ पे आपको नीचे इकट्ठा करके उसमें दबा देना है। आप देखेंगे आपको नौकरी में शीघ्र सफलता मिलेगी। जो भी व्यवसायी हैं, जो भी दुकानदार हैं, उन सभी को घर के लिए भी उपाय बता देती हूँ। अमावस्या की रात्रि है और फिटकरी का एक टुकड़ा माँ के पूजन में ज़रूर रखें और जब पूजन कंप्लीट हो जाए तो इस टुकड़े को लेकर दुकान हो, घर हो, कहीं पर भी आप, आपका जो भी संस्थान हो वहाँ पर घुमाएं और किसी चौराहे पर जाकर उसको उत्तर की ओर मुख करके आपको फेंक देना। नहीं समझ में आए कि उत्तर वहाँ पे कहाँ है तो आप जिस दिशा में गए हैं उस दिशा के तरफ पीठ कर लें और फिर फेंक करके सीधा वापस मुड़ करके घर आ जाएं। ऐसा करने से आपके जीवन में आप देखेंगे बहुत सारी नेगेटिविटी दूर होगी, पॉजिटिव बदलाव आएंगे। और ध्यान रखें, इस दिन पूजा करके एक एक दीपक घर के हर कोने में जलाकर रखना है। अब आपके घर में अगर बहुत सारे कमरे और आपने ग्यारह दीपक जलाया है तो दीपक उसी हिसाब से लें कि हर कमरे में जल जाए। घर के सभी कमरों में आपको शंख और घंटे की ध्वनि ज़रूर करनी है। इससे घर की जितनी नकारात्मक ऊर्जा होगी और दरिद्रता होगी वो बाहर चली जाएगी। माँ लक्ष्मी घर में प्रवेश करती है। पूजा के बाद आप पूजा स्थल पे अगले दिन सुबह ही आपको गणेश जी लक्ष्मी जी की मूर्ति जहां भी आप स्थापित करना चाहते हैं, चौमुखा दिया और जो बड़ा दिया है उसका तेल पूर्ण होने के बाद ही आपको गणेश जी लक्ष्मी जी को आपको यथास्थान विराजित करना चाहिए। उसके पहले तक आपको गणेश जी लक्ष्मी जी को छूना नहीं है। बड़े दिए में अगर तेल पूरा नहीं होता है तो ध्यान रखें कि इंतज़ार करें, उसे हाथ से या फूंक से ना बजाएं। कारोबारी जो हैं उनको कार्य क्षेत्र पर बही खातों की पूजा भी इस दिन करनी चाहिए। पूजा के बाद जितनी जैसी श्रद्धा हो, घर के छोटे बच्चों को, बहू बेटियों को आपको पैसे या हाथ में थोड़ा सा कोई भी गिफ्ट, बहू बेटियों को रुपए पैसे या कोई भी गिफ्ट्स आपको देना ज़रूर चाहिए। और बच्चों को भी चाहिए जो छोटे हैं कि बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लें, उन्हें अच्छी सी मीठी वाणी बोले, उनसे आशीर्वाद मांगे और इस तरह से आपको दिन व्यतीत करना चाहिए। आपको देवी लक्ष्मी की पूजा जितनी देर करेंगे, ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालय या ओम श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः, इस मंत्र का लगातार उच्चारण करते रहें। जो लोग भी रात को बारह बजे यानी कि सिंह लगन में पूजा करते हैं वो भोजन पानी इत्यादि आप पहले ही खा पी लें। ऐसा नहीं है कि लक्ष्मी पूजन के लिए आप वेट करेंगे कि लक्ष्मी पूजन करने के बाद ही आप भोजन करेंगे। सिर्फ जो व्रतधारी हैं पूजा करने के लिए वो ही फल दूध आदि ले सकते हैं, आप फलाहार कर सकते हैं। लड्डुओं का भोग लगाएं इस दिन एक पाटिया। पूजा करने के बाद रात को सारी पूजा होने के बाद माता लक्ष्मी के लिए खाली पाटा, चौकी होती है ना, चौकी डालनी चाहिए। सुंदर से चौकी सजा करके वहाँ एक दीप जला दें और थोड़े से लड्डू या कोई भी हलवा जो आपने बनाया हो अगर, तो वो रख दीजिए और फिर माँ की आराधना करके, हे माँ आप आकर इस चौकी पर विराजिए। काजल निकालें। जो बड़ा दीपक है उसके ऊपर कजलोटा उल्टा करके रात भर के लिए छोड़ दीजिए। सुबह काजल निकल जाएगा। काजल सभी स्त्री पुरुषों के आंखों में लगाना चाहिए, या फिर थोड़ा सा काजल आप तुरंत पाड़ लें दीपक से। सारी पूजा कंप्लीट होने के बाद पटाखे आदि फोड़ लें। उसके बाद में थोड़ा सा काजल निकालें, किसी कटोरी में सावधानी से रखें क्योंकि गर्म हो जाएगी कटोरी, तो कोई हैंडल वाला चीज़ हो उसी से आपको काजल पाड़ना चाहिए।
जो लोग भी संतान की चाहत रखते हैं उन्हें इस रात्रि में गोपाल सहस्त्र नाम का पाठ करना चाहिए। और रात को 12 बजे एक बहुत ही चमत्कारी उपाय बताती हूँ। गेरू जो आता है, चूना या गेरू, आपको कोई भी पान की दुकान में मिल जाएगा। उसको रुई में भिगोकर आपकी जो मिक्सी है, चक्की, चूल्हा, सील और सूप, ये चार चीज़ पर तिलक करने का विधान आता है, लेकिन आपके पास अभी नहीं होगी तो आप मिक्सी पे आप मिक्सी पे सात टिक्की दे दीजिए, गैस पे दे दीजिए और एक थाली पर सुबह अगले दिन आपको चार बजे उठना चाहिए और जो पुरानी झाड़ू मैंने बताई थी आपको फेंकनी है, वो पुरानी झाड़ू से पूरे घर में झाड़ू मार करके आपको कूड़ा रख करके झाड़ू सहित आपको दूर फेंकाना चाहिए। और फेंकते समय बोले, लक्ष्मी लक्ष्मी आओ माँ, दरिद्रता दरिद्रता जाओ, लक्ष्मी लक्ष्मी आओ माँ, दरिद्रता दरिद्रता जाओ। इस प्रकार से आपको सारी चीज़ें फेंक देनी चाहिए। जो आपका कचरा फेंकने वाला है, सूप है, वो आप उठा के वापस ले आए। घर में प्रवेश द्वार पर कहीं भी गंदगी ना रहने दें। रंग हो, फूल हो, इससे सजावट करते हैं। रंगोली बनाते समय ध्यान रखें, काले रंग का या गाढ़े ब्राउन रंग का इस्तेमाल ना करें, डार्क कलर्स का इस्तेमाल कम करें। इस दिन उपहार बहुत सोच समझ करके दें। चमड़े की बनी हुई चीज़ें किसी को उपहार नहीं करनी चाहिए। आपके जो ग्रह नीच में चलते हैं वो उन उन ग्रह से रिलेटेड चीज़ों को आपको दान नहीं करना चाहिए या गिफ्ट नहीं करना चाहिए। दिवाली के दिन कुछ भी हो जाए, किसी पर भी गुस्सा करने से बचना चाहिए। किसी भी तरह के बहसबाजी, वाद विवाद में ना पड़े। कोई कुछ कह रहा है उस दिन चुप होकर के जय माँ लक्ष्मी करते हुए साइड हो जाएं। ना ही फेस से कोई एक्सप्रेशन दे कि आप गुस्सा हुए हैं या आप पे कोई असर हुआ है। हाथ जोड़ करके क्षमा मांग कर आप साइड हट जाएं। किसी भी व्यक्ति को बिल्कुल भी नाराज़ ना करें। और ख़ासकर पतियों को बता देती हूँ, इस दिन पत्नी को, क्योंकि लक्ष्मी पूजा है, गृह लक्ष्मी है वो आपकी, इस दिन आपको उनको तो बिल्कुल नाराज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि जिस घर में गृह लक्ष्मी नाराज़ होती है, दुखी रहती है, ऐसे घर में माता लक्ष्मी कभी अपना निवास स्थान नहीं बनाती है। गलती से भी दिवाली के दिन पाँच दिन आपको पूरे ही ध्यान रखना चाहिए, मांसाहार आदि का भोजन नहीं करना चाहिए। किसी भी परिस्थिति में शराब आदि के नशे के सेवन से दूर रहें। किसी व्यक्ति को कर्ज ना दें, ना ही लें और जुआ ना खेलें। घर के अंदर से जो भी कूड़ा कचरा जमा है वो हटा दें। घर को साफ और स्वच्छ रखना चाहिए। अगर बाहरी व्यक्ति को कचरा आपके घर में दिखाई देता है तो इस दिन माता लक्ष्मी चली जाती है और ऐसी जगह छुपा करके रखे कचरे और झाड़ू पोछे को जहां से कोई इन्हें देख ना पाए। झाड़ू के ऊपर पैर ना रखें। घर में अंधेरा ना रहे, इस बात का विशेष ध्यान रखें। घर के प्रत्येक कमरे में लाइट के बल्ब आदि जलते रहने चाहिए। कमरों में कोई रहे या ना रहे, लाइट जलती रहनी चाहिए, प्रकाश होना चाहिए। लक्ष्मी पूजा पति पत्नी मिलकर पूजन करें। अगर किसी कारणवश दोनों में से कोई भी एक व्यक्ति घर से बाहर या दूर है तो अपने पास एक सुपारी रखकर माता लक्ष्मी का पूजन करें। और माता लक्ष्मी के पूजन के समय अपनी पत्नी के पल्लू में एक सुपारी, एक हल्दी का टुकड़ा, एक सिक्का और चार कमलगट्टे के बीज एक साथ बांध दीजिए और तब माता लक्ष्मी का पूजन कीजिए। और पूजा समाप्त होने के बाद एक लाल कपड़े में इस सामग्री को बांधकर अपने घर की तिजोरी में रख दीजिए या दुकान के गल्ले में रख लीजिए। आप देखेंगे ऐसा करने से माता लक्ष्मी की कृपा आपके घर परिवार पर तेजी से बनी रहती है। दुकान कारोबार में बरकत होती है। और ध्यान रखें, इस उपाय का पत्नी के द्वारा करने पर ही इसका लाभ मिलता है। अगर पत्नी नहीं है आपकी तो आप किसी रुमाल में इसे बांध के कर सकते हैं। जो भी स्टूडेंट्स हैं मुझसे हमेशा पूछते हैं, मैम दिवाली के दिन क्या करना है, तो दिवाली की पूजा के बाद थोड़ी देर, मुझे पता है आपको पटाखे छोड़ने होंगे, पर आप थोड़ी देर अपने जो वीक सब्जेक्ट है उसको थोड़ी देर के लिए ज़रूर पढ़ें। जो बड़े हैं वो भी अपने क्षेत्र के संबंध में अध्ययन करें और सभी लोग सरस्वती मंत्र का 108 बार जप करें। ओम ऐंग ह्रीं सरस्वत्यै नमः। ध्यान रखें, जब तक आपके पास टैलेंट है तभी तक माता लक्ष्मी की कृपा आपके पास होती है और अगर टैलेंट की कमी होगी तो आपके ऊपर लक्ष्मी की कृपा नहीं बरसेगी। जो टैलेंट है उसकी स्वामिनी माता सरस्वती ही है, इसलिए इस दिन सरस्वती मंत्र का जप जरूर करें। और हमारे देश में कोई भी पूजा बिना दान के अधूरी मानी गई है। किसी भी दिव्यांग को, किसी भी गरीब को इस दिन थोड़ा सा भोजन ज़रूर दान करें। हो सके तो किसी गरीब के घर जाकर एक दिए की रोशनी और थोड़ी सी मिठाई लेकर उनके घर पे खुशियाँ बांट के आए। तो चलिए दोस्तों, कर लीजिए ये उपाय, अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे सभी लोगों से शेयर ज़रूर करें। और कोई भी तरह का अगर मैंने पॉइंट कवर करने से छोड़ दिया है तो प्लीज़ मुझे वीडियो के नीचे लिख के ज़रूर पूछ लें। खिलखिलाते रहे, मुस्कुराते रहे, सब्सक्राइब करके रखें ताकि आने वाले वीडियो से आप और मैं कनेक्टेड रहें। Love you all friends, take care. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की। आप सभी की दिवाली बहुत बहुत शुभ हो। माता लक्ष्मी से मेरी प्रार्थना है कि घर घर इस बार उजाला बरसे और माता लक्ष्मी की कृपा हर घर पर बनी रहे, दुखों से ना तरसे। तो कर लीजिए उपाय दोस्तों, और बहुत सारे अट्रैक्ट करने हैं माता लक्ष्मी को। उपाय आगे भी आप बताती रहूँगी, कनेक्टेड रहिए, खिलखिलाते रहे, मुस्कुराते रहे और अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे सभी लोगों से इसे शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Take care friends, love you all. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की। Wish you all a very very happy Diwali.